Hi friends, नमस्ते, राम राम सा, minal's kitchen and more में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम Amritsari Pindi Choley बनाएंगे, एकदम परफेक्ट रेसिपी। इसको आप Bhature के साथ एंजॉय कर सकते हैं, बटर नान या फिर आलू टिक्की के साथ एज अ चाट। सो देखिए इसको कैसे बनाते हैं। इसके लिए यहाँ पर सबसे पहले हमने चने लिए हैं, डेढ़ कप जितने हैं, और इसको ओवरनाइट मैंने सोक कर लिया है। आप चाहो तो सात आठ घंटे के लिए भी इसको सोक कर सकते हो। और अब हम एक कपड़ा लेंगे, मलमल का छोटा सा कपड़ा लिया है, उसमें मैं दो तेज पत्ता डालूंगी और यहाँ पर छोटा सा दालचीनी का टुकड़ा है, एक बड़ी काली इलायची है और दो ग्रीन इलायची है जो नॉर्मली हम यूज़ करते हैं। यहाँ दो तीन मैंने लौंग के टुकड़े लिए हैं और पाँच छः ब्लैक पेपर, काली मिर्च, और यहाँ पर आंवला लिया है ड्राई वाला, इससे बहुत ही अच्छी खटास आती है, ऑप्शनल है ये। और ये डेढ़ चम्मच जितना मैंने चाय पत्ती लिया है। अब हम इसकी पोटली बना देंगे, एकदम अच्छे से इसको बांध के ये पोटली तैयार कर लेंगे। इसमें हमारे सारे मसाले आ गए हैं, तो ये तैयार हो चुकी है। अब हम एक लेंगे कुकर जिसमें हमको चने बॉईल करने हैं। तो ये सोक चने डाल दिए हमने। अब हम इसमें स्पाइसेस की जो पोटली तैयार की है वो डालेंगे। इससे सारा बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा और इसका कलर भी बहुत अच्छा हो जाएगा। अब हम इसमें वन फोर्थ टेबल स्पून जितना हल्दी पाउडर डालेंगे और थोड़ा नमक डालेंगे। मैंने हाफ टेबल स्पून लिया है, और थोड़ी सी अजवाइन, इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। अब हम इसको बॉईल करने के लिए रखेंगे, जिसमें मीडियम फ्लेम पर तीन सीटियाँ आनी चाहिए और स्लो फ्लेम पर दो विसल आएगी। तो ये देखिए हमारी सीटी बज चुकी है। अब हम एक पैन में घी लेंगे वन टेबल स्पून जितना और ऑयल भी लेंगे वन टेबल स्पून जितना। बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है इससे। और यहाँ पर मैंने वन टेबलस्पून जीरा लिया है और इसमें ये मैं अदरक और लहसुन का पेस्ट डालूंगी वन टेबलस्पून जितना। इसको आप ग्रेट भी करके डाल सकते हैं। और यहाँ पर एक ड्राई रेड चिली है वन और एक तेज पत्ता लिया है। अब हम इसको एकदम अच्छे से सौटे कर लेंगे। स्लो फ्लेम पे कर सकते हो आप ये। और यहाँ पर मैंने एक बहुत ही बड़ा वाला ऑनियन लिया है और उसको एकदम बारीक काट लिया है। आप चाहो तो दो मीडियम साइज़ ले सकते हो। और ये इसको गोल्डन ब्राउन होने तक हम इसको पकाएंगे।
तो यहाँ पर choley हमने दूसरे बर्तन में निकाल दिए हैं। choley बहुत ही हेल्दी है, इसमें प्रोटीन और फाइबर भरपूर मात्रा में होता है, जो वेट लॉस और डायबिटीज़ कंट्रोल में बहुत ही हेल्पफुल है। विटामिन्स और मिनरल्स हमारी हड्डियों को मजबूत करते हैं। इसमें बैड कोलेस्ट्रॉल भी कम करने की क्षमता रहती है। विटामिन बी नाइन जो हमारे ब्रेन डेवलपमेंट और मसल डेवलपमेंट के लिए बहुत ही हेल्पफुल है और नर्वस सिस्टम मेटाबॉलिज्म भी बहुत ही स्मूथ फंक्शन करता है इस वजह से। तो अब हम आते हैं पैन की तरफ। इसमें हम हल्दी पाउडर डालेंगे वन फोर्थ टेबल स्पून, नमक डालेंगे स्वादानुसार, लाल मिर्ची पाउडर हाफ टेबल स्पून डाली है मैंने, और धनिया पाउडर वन टेबल स्पून, और chole मसाला मैं यहाँ पर बहुत ही थोड़ा सा यूज़ करूँगी, वन फोर्थ टेबल स्पून। इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे हम लोग।
अब हम इसमें टमाटोज़ डालेंगे। यहाँ पर मैंने ग्रेट करके डाले हैं चार बड़े टमाटर और इसको एकदम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और जब इसका कलर चेंज हो जाता है या फिर ऑयल निकलने लगता है तब इसमें हम अमचूर पाउडर डालेंगे हाफ टेबल स्पून और कसूरी मेथी डालेंगे वन फोर्थ टेबल स्पून और हम इसको एकदम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम यहाँ पर हमारे जो चने बॉईल किए हमने वो डालेंगे। उसमें पानी अभी हम ऐड नहीं करेंगे, वो बाद में करेंगे। इसको पाँच मिनट के लिए हम एकदम अच्छे से पकाएंगे और थोड़े थोड़े जो चने हैं वो मैश कर लेंगे। सारे चने मैश नहीं करने हैं। और दो तीन मिनट बाद हम इसमें पानी डाल देंगे, वही सेम वाटर जो चने में से हमने सेव करके रखा था। फ्रेंड्स, मेरा चैनल आपको पसंद आता है या वीडियो पसंद आता है तो इसको सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। अब हम इसको पाँच मिनट के लिए कवर करके रखेंगे। उसके बाद यहाँ पर मैंने कुछ अनार लिए हैं, अनार के दाने वन टेबलस्पून जितने हैं, उसको एकदम मैश करके या फिर क्रश करके डाला है, ये ऑप्शनल है, बट इससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। अब हम इसको दो मिनट के लिए एकदम अच्छे से पकाएंगे। आप चाहो तो इसमें थोड़ा और पानी डाल के इसकी कंसिस्टेंसी एडजस्ट कर सकते हो, आपको जैसी ग्रेवी चाहिए उस हिसाब से। तो ये देखिए हमारे जो चने हैं बहुत ही अच्छा फ्लेवर आ रहा है, बहुत ही अच्छा अरोमा आ रहा है। So I hope you like my recipe. It's ready to serve. Now switch off the flame. और यहाँ पर हम कुछ कोरिएंडर लीव्स जो है, धनिया पत्ता, वो स्प्रिंकल करेंगे। तो अगर फ्रेंड्स मेरी रेसिपी पसंद आई है तो आप इसको ज़रूर शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और लाइक कीजिए। Thank you.